हर्याना राजे में संप्रदाइक दंगा का भड़कना और इसका गुरगांवे अन्य छेत्रों में बिना रोख ठोक फैल जाना तथा उसे हिंसा में अनेकों लोगों के हता हात होने के साथ है धादमिक स्तल सहीत लोगों की संपतियों की भारी हानी होने से ये साबित होता है कि मनिपूर की तरह ही हर्याना राजे में भी कानून विवस्ता काफी बुरी तरह से द्वस्त है खुफिया तंत्र भी निस्क्रिय है जो ये हर प्रकार के अती दुखत दुर्भाग्य पूर्ण वे काफी चिंता जनक भी है साथ ही जैसा कि हर्याना राज्ये की सरकार का ये दावा है कि संप्रदाइक दंगा वीप आदी की यात्रा पर पत्राव को लेकर सुरू हुआ जिससे भी पूरे तोर से ये स्पस्ट है कि हर्याना सरकार उस यात्राव को सुरक्षा देने में पूरे तोर से विफल रही है जबकि राज्ये के शाषन पर शाषन वे खास कर खुफिया तंत्र को खास कर इन मामलों को लेकर हर परकार से काफी चुस्त वे दुरूस्त होना चाहिए था कुल मिलाकर इससे वहां की राज्ये सरकार की निती नियत वे कारे शैली पर भी काफी कुछ सवाल उटना सोभाविक है इतना ही नहीं बलकि यदि वहां की राज्ये सरकार इस प्रस्तावित यात्रा जलूस्वे प्रद्रशन आदी को सुरक्षा नहीं दे सकती है तो फिर सरकार दुआरा इसके आयूजन की अनुमती ही क्यों दी जाती है ये वह सवाल है जिसका जवाब हर जिम्मेवार वह सब्वे सरकार को अपने आप से जरूर करना चाहिए बुशना चाहिए और खासकर नुम की घटना को लेकर ये लगता है कि हर्याना राज्ये के पास दंगावै उसको लेकर आगे भड़क रही हिंसा को रोकने की नियत का पूरी तरह से अभाव है जो और भी चिंता जनक बात है वैसे वी चाहिए मनिपूर हो या हर्याना सहित अन्य राज्यों में हुई दर्दनाक व्य शर्व नाग घटनाए पिछले कुछ दिनों में काफी हुई है हुई दर्दनाक व्य शर्व नाग घटनाए दंगा एवं हिंसा आधिकों राजमिती तता संकीन स्वार्थ की पूर्ति का साधन बनने की अनुमति किसी भी राज्य सरकार को नहीं देने चाहिए क्योंकि लोगों के जान माल वे मजब की सुरक्षा करना हर राज्य सरकार की पहली सविधानी जिम्मेवारी बनती है जो स्तानिय पुलिस के निस्वक्ष एवंपरभावी परियोग से संभव है जैसा कि बीएसपी की सरकार ने यूपी में एक बार नहीं बलकि चार बार करके दिखाया है अपनी हकोमत चार बार यूपी में मेरे निर्थित में सरकार मा रही है तो एक बार नहीं बलकि चार बार मैंने अपनी हकोमत में वहाँ लोएन ओडर बहतरिन बनाके कानूं का राज काईम करके वहां दिखाया है जिससे सबक लिया जा सकता है इसके इलाबा बीएसपी की ये मांग है कि हर्याना की राजे सरकार को वहां संप्रदाइक सद्भाहव पर भाईचारा अमन चैन आदि की बहाली का निस्पक्ष गंभीर अवां इमानदार परियास तुरंती सुरू कर देना चाहिए तथा केंदर की सरकार को भी इस मामले में राजे सरकार की हर परकार से मदद को जरूर आगे आना चाहिए ताकि वहां हालात आगे ना बिगड़ने पाएं जिसकी अशंका को लेकर ही दिल्ली वे यूपी सहित अन्ने कई राजों में भी सुरक्षा का रेड अलर्ट कर दिया गया है जो उचित कदम भी है अंत में मैं अपनी वे पार्टी की हुर से हर्याना वे नस्दीक के लगे राजों की जनता से भी शांती व्यवस्ता बनाने की पुर्जोर अपील करते हुए अपनी बात यहीं समात करती हूँ धन्यवाद